जब से गोगोदीदी योजना को भारती जनता पार्टी हम सब लोगों ने लाई है उसी दीन से हम देख रहे हैं कि राज़े के मुखमंतरी हैमन सुरिंजी और उनकी पत्नी पूरी तरह से बखला सा गए है सरकारी के पतादीकारियों के और से नोटिस निकलवाना धमकी दिलवाना और साथ ही ट्यूटर में खुद भी उन्होंने ट्यू Watts किया और कई लोगों की ओडियो भी मोबायल में डलवा-डलवा करके लोगों को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, यह साफ दिख रहा है इससे ये समझ में आता है कि गोगोदीदी योजना मा बहनों के उपर जो इतना प्रभाव पड़ा है या वो लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया है अब उनको हेमन सुरेंजी ने चार खंड की जनता को खुब ठाका खुब लूड़ा पहले भी उन्होंने कहा था कि मा बहनों के लिए सरकार बनेगी हमारी तो दो हजार रूप्या छुला खर्च देंगे उन्हें कहा था कि सरकार हमारी बनेगी तो गरीबों को साल में बहत्तर हजार रूप्या देंगे उन्हें कहा था कि लड़कियों के साधी होगी तो सोने की सिक्का देंगे बीधवा को भीत को दिभ्यांग को अधाय हजार रूप्या पेंट सब देंगे पांच लाक नौजवानों को नौकरी देंगे और रोजगार नहीं तो बेरोजगारी भत्ता बीये पास को पांच हजार, एमे पास को साथ हजार देंगे लेकिन पूरे पांच साल हो गया कुछ भी नहीं किया अगर आज हम कहें कि एक पिक्चर था बबली और बंटी कैसे लोगों को ठाकते थे तो हेमन सुरेन की उपर सटी को बैठता है और इसलिए मैं तो कहूंगा कि हेमन सुरेन को जितने भी डरा ले धमका ले ले कि बीजेपी के कारकरता कोई डरने वाले नहीं है नमस्कार जोहार जैहिंद आप सुरेका रोजगा टीम में स्वागत थे गोगोदी योजना को लेकर एक बहुत बड़ी खुसकरी सामने आ रही है जो इस वीडियो में आपको बताऊंगा बीजेपी का कहना है कि गोगोदी योजना बंद नहीं होगा चाहिए जेमेम कुछ भी कर ले अगर जारकन में बीजेपी की सरकार बनती है तो हम गोगोदी योजना लाकर रहेंगे और हर एक महेने के 11 तारिक को हर एक महेलाओं बहनों के एकाउंट में 21 रुपया भेजेंगे पावलाल मरांडी जी का कहना है कि हम न डरे हैं न डरेंगे आगे भी गोगोदी योजना का फॉर्म भराया जा रहा था और अब भी फॉर्म भराया जाएगा अगर जरुरत पड़े तो मैं घर गर जाकर फॉर्म को भरवाऊंगा जो अपडेट आया है इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप लोग हमारे चेनल पर पाहली बराये हैं तो चेनल को सबस्क्राइब कर लिजिए अगर आपने अभी तक गोगोदी योजना का फॉर्म नहीं भरा है अगर बिजेपी कारिकरता आपके घर आ रहे हैं तो जितना जल्दी हो सके आप लोग फॉर्म भरवा लिजिए क्यूंकि इस योजना के तहत हर एक महेने के 11 तारिक को आप लोगों को 21 रुपया मिलेगा और आज के पेपर में भी अपडेट आया है एक नहीं बहुत सरा अपडेट आया है तो कि सबसे पहले तो पेपर का जो फ्रॉंट पेज है front page में ही ये वाला update छपा है तो बार बार जब update आ रहा है इसका मतलब ये हुआ कि योजना बंद नहीं हुई है योजना अभी भी चल रही है form अभी भी भराया जा रहा है अब मैं आपको सब कुछ live proof के साथ दिखाऊंगा और बताऊंगा अब लोग देख सकते हैं ये आज के पेपर का update है जिसमें लिखा गया है कि हर महिने की 11 तारिक को 2100 रुपिये सभी महिलाओं के खाते में अगर हम लोग बात करें update का तो देखिए ये आज के पेपर का update है जिसमें बताया जा रहा है कि भाजपाप प्रदेश अधक्ष ने हमंत सरकार पर लगाया आरोप कारी करताओं को अफसर डरा धमका रहे बावलाल मारांडी बावलाल मारांडी जी का कहाना है कि जो बिजेपी कारी करता है जो गोगोजदी योजना का firm भराने के लिए लोगों की घरगर जा रहे है उनको डराया जा रहा है धमकाया जा रहा है नोटीस जारी किया जा रहा है गोगोजदी योजना को बंद करने की साजिस की जा रही है लेकिन बावुलाल मारांडी जी का कहाना है कि हम लोग रुकेंगे नहीं हम लोग जुकेंगे नहीं हम लोग डरेंगे नहीं फर्म भराया जा रहा था फर्म भराया जाएगा आगे भी गोगोदी वोजना का लाब अगर बीजेपी की सरकार जारकन में बनती है तो लोगों को इसका लाब मिलेगा आप देख लिजे यहाँ पर जो complete update है complete update को आप यहाँ पर देख सकते हैं यह आज के paper का update है तकी इस update में बताया जा रहा है कि भाजपाप परदेश अधेक्ष बावुलाल मरांडी ने गुरुवार को आरोप लगाया कि हमंद सरकार अपने अपसरों के जरिये भाजपाप कार करताओं को डड़ा धमका रही है उन्होंने कहा कि जार्खन की माताओं बहनों के बीच गोगोद दी योजना कि स्विकरियता देखकर मुख्यमंत्री हमंत स्वरन और उनकी पतनी वोखलाहट में है हमंत गोगोद दी योजना का दुस्परचार कर रहे हैं तो यह बहुत काउंट से पैसा काट लिया जाएगा आगे देखिए सरकारी अधिकारियों के माजदम से भाजप्या कारिकरताओं को डराने धमकाने का प्रियास कर रहे हैं लेकिन बीचेपी कारिकरता फ्यमंत की गिधर भवकिसे दरने वाले नहीं है मतलब यहां पर आप देख सकते हैं क जो गोगोजदी योजना है ना इसका फॉर्म भराया जाएगा यह योजना बंद नहीं हुई है और यह योजना भी बंद नहीं होगी बीचेपी का यह कहना है मरांडी ने कहा कि पिछले पांच सालों में जनता के साथ जूटा वादा करने वाले हैमंत को जारकन की जनता कर जबाब देगी भाजबा के पंच प्रण की घोसना से हैमंत स्वरन हतासा में है इसके बाद अगर आप लोग यहाँ पर आगे के अपडेट को देखें तो आगे के अपडेट में यहाँ पर लिखा गया है कि छारकन की युवाओं को नौकरी के लिए तरसाने वाले मोत के में सुलाने वाले हमंत अपनी निस्चित हार देखकर बोगला चुके हैं छारकन में भाजबा सरकार बनते ही अपने पंच प्रण को लागू करेगी जनता सी किये हर वादे को पूरा करेगी सरकार बनने के बाद पहली केबिनेट में योजनाय लागू होगी और यह जो योजना के तहद जारकन की हर महिला के बैंक खाते में हर महिने की ग्यारत तारिक को 21 रुपिय तक की बित्य साहिता देंगे और यह जो योजना है यह फस्ट केविनट बेठक में ही यह लागू कर देंगे बिजेपी इसके बाद अगर आप लोग यहां पर देखेंगे तो देखिए जब इस प्रकार का ऑड्राया धंकाया जा रहा है ? घूड जा जा कर इन पर गोगोष योजना का फर्म भरवा रहे हैं तो इससे यह बात जाहिर नहीं हμαι और आप लोग यहां पर एक अपडेट देख सकते हैं यह बावलाल मरांडी जी ने अपने ट्विटर एकाउंट में ट्विट किये हैं क्या इन्होंने कहा है कि आज हटियाद धानसभा अंतरगत एयरपोर्ट रोड इस्तेत खोकमा टोली में माताओं बहनों से गोगोजदी य 21 रुपिये पहुंच जाएंगे गोगोजदी योजना के माजदम से हमारी माताएं बहने समरिद और ससक्त बनेंगी तो आप देख सकते हैं यहां पर कुछ इस प्रकार से बावलाल मरांडी जी खूद यहां पर जा जाकर फॉर्म भरवा रहे हैं तो आप लोग के घर में अ लाम मिलेगा तो फॉर्म भरवान में हर्ज नहीं है उसमें आपका इसे भी ब्यांक अकाउंट बेगरा कुछ भी नहीं लग रहा तो पैसा काटने का कोई सिस्टम ही नहीं बनता है पैसा बगरा नहीं कटा जाएगा आप जितना जली संबब हो सके अगर फॉर्म मिलता है व